नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत प्रथम अपील कब, कहां और कैसे करेंगे इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, क्योंकि इसकी भी जानकारी हम लोगों को ठीक ठीक अवश्य रखनी चाहिए। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं, नए हैं, वो अवश्य लाल कलर का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा इसे इतना शेयर करें कि हर किसी नागरिक को इसकी जानकारी हो सके और वे RTI act की जानकारी लेकर लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ प्रथम अपील दायर आसानी से कर सकें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए हम लोग जानेंगे कि प्रथम अपील प्राधिकार के समक्ष कब और कहां और कैसे अपील करेंगे। मैं इस संबंध में 8 पॉइंट बनाए हैं। आप लोग लगातार इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखेंगे तो अच्छी तरह समझ जाएंगे। सत्यमेव जयते RTI act 2005 सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत प्रथम अपील कब, कहां और कैसे होगी। पहला पॉइंट है, RTI act 2005 के तहत यदि लोक सूचना पदाधिकारी या जन सूचना पदाधिकारी PIO द्वारा 30 दिन 9 में कोई सूचना नहीं देते हैं तो आप प्रथम अपील कर सकते हैं। दूसरा है, किसी किसी मामले में 45 दिनों के बाद प्रथम अपील कर सकते हैं, जब आपका आवेदन किसी कारण से दूसरे विभाग या कार्यालय को प्रेषित कर दी जाती है तो। तीसरा है, बिहार राज्य में प्रथम अपील के लिए 10 रुपये का शुल्क लिया जाता है। अन्य राज्य के शुल्क अलग अलग हो सकते हैं, इसलिए आप लोग अपने अपने राज्य के नियमानुसार प्रथम अपील हेतु शुल्क लगाएंगे। चौथा है, लोक या जन सूचना पदाधिकारी के वरिष्ठ पदाधिकारी प्रथम अपील प्राधिकार हुआ करते हैं, उन्हें ही प्रथम अपील अधिकारी बनाया गया है। जैसे जो भी जिस भी विभाग या कार्यालय के PIO हैं, उसी विभाग या कार्यालय के वरिष्ठ पदाधिकारी को प्रथम अपीलीय पदाधिकारी बनाया गया है। जैसे पंचायत में अगर पंचायत सेवक को PIO आप बनाते हैं, उनसे यदि सूचना मांगते हैं तो उसके वरिष्ठ पदाधिकारी BDO साहब हुए, प्रखंड विकास पदाधिकारी हुए, उनके समक्ष आप अपील दायर कर सकते हैं। यदि आपने प्रखंड विकास पदाधिकारी कार्यालय को आवेदन लगाया, लोक सूचना पदाधिकारी बनाया है, तो उसके वरिष्ठ पदाधिकारी SDO साहब अनुमंडल पदाधिकारी हुआ करते हैं, और यदि अनुमंडल पदाधिकारी को आपने RTI लगाया है तो उनके वरिष्ठ पदाधिकारी DM कार्यालय में आप प्रथम अपील दायर कर सकते हैं। इसी प्रकार आप समझ लें कि जिस भी पदाधिकारी को आपने लोक सूचना पदाधिकारी बनाया है, जिस भी कार्यालय से आपने सूचना मांगा है, उसके वरिष्ठ पदाधिकारी के कार्यालय के समक्ष आप प्रथम अपील अवश्य करेंगे। पांचवा है, सूचना न मिलने, विलंब से मिलने या गलत सूचना मिलने पर पहली अपील इसी अधिकारी के पास की जाती है। इसलिए आप लोग याद रखेंगे, यदि आप लोगों को 30 दिन अधिकतम 45 दिन में सूचना नहीं मिलती है या विलंब से मिलती है या गलत या भ्रामक सूचना दी जाती है तो आप प्रथम अपील इन्हीं वरिष्ठ पदाधिकारी के पास कर सकते हैं। छठा है, अधूरी सूचना या गलत सूचना प्राप्ति के 30 दिन के भीतर अथवा यदि कोई सूचना नहीं प्राप्त हुई हो तो सूचना के अधिकार के आवेदन जमा करने के 60 दिन के भीतर आप प्रथम अपील दाखिल कर सकते हैं। 60 दिनों के बाद यदि आप प्रथम अपील दाखिल करेंगे तो आपके प्रथम अपील आवेदन को अस्वीकृत किया जा सकता है। इसलिए आप ससमय 60 दिनों के भीतर ही प्रथम अपील दायर अवश्य करें। 7, प्रथम अपील बिहार सूचना अधिकार नियमावली 2006 का प्रपत्र 6 प्रथम अपील के लिए निर्धारित है। प्रपत्र 6 निर्धारित फॉर्म में आवेदन कर सकते हैं या उन्हें टाइप करवा लेंगे या उन्हें सादे कागज़ पर भी लिख के करवा सकते हैं। इसके साथ सूचना के अधिकार के अपने आवेदन प्रपत्र क की एक प्रति तथा यदि लोक सूचना पदाधिकारी या जन सूचना पदाधिकारी की ओर से आपको कोई जवाब मिलता है तो उसकी स्वअभिप्रमाणित प्रति, शुल्क के प्रति, डाक रसीद के प्रति अवश्य संलग्न करें। जब भी प्रथम अपील प्राधिकार के समक्ष प्रपत्र 6 प्रेषित करेंगे तो उसके साथ प्रपत्र क की भी प्रति होनी चाहिए और प्रपत्र क के साथ जो आपने शुल्क के रूप में डाक रसीद दिया हो और पोस्टल ऑर्डर दिया हो या जिस भी तरह से आपने शुल्क जमा किया हो उसकी प्रति सभी को स्वअभिप्रमाणित प्रति करके संलग्न कर प्रपत्र 6 में प्रथम अपील दाखिल करेंगे, यह ध्यान रखेंगे। 8 है, जिस विभाग के लोक सूचना पदाधिकारी या जन सूचना पदाधिकारी होते हैं उसी विभाग के वरिष्ठ पदाधिकारी के पते पर प्रथम अपीलीय प्राधिकार के समक्ष ससमय अपील अवश्य करें। जय हिंद।